जय हिंद एवरीवन, कैसे हैं सभी लोग? बढ़िया एकदम। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे, किसी भी प्रकार की कोई टेंशन नहीं ले रहे होंगे, एकदम रिलैक्स होकर पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं बार बार आपको चेता रहा हूँ, बार बार बता रहा हूँ कि इस एग्ज़ाम की आपको टेंशन नहीं लेनी है। बहुत रिलैक्स होके एक आराम से अच्छे तरीके से इसकी तैयारी करिए। जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ, मेहनत करिए, कंसिस्टेंट रहिए, ये एग्ज़ाम में आप अच्छा करेंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, तो Arambh Reloaded सीरीज आज लाइव नहीं हो रही होगी, बट ये प्रीमियर हो रही होगी। प्रीमियर होने के साथ ही साथ मैं चैट में हमेशा अवेलेबल रहूँगा, आप इसकी चिंता मत करिएगा। हर एक पॉइंट पे अगर आपको स्टडीज से रिलेटेड या फिर किसी क्वेश्चन में किसी पॉइंट से रिलेटेड डाउट आता है तो आप उसको चैट बॉक्स में पूछिएगा ज़रूर। और आप लोग ये मत सोचिएगा कि लाइव नहीं है तो आपको अटेंड नहीं करनी चाहिए, अटेंड बिल्कुल करनी चाहिए, क्योंकि जिस तरह से मैंने एक टाइम टेबल बनाया है, जिस तरह से मैं चीज़ें आपको करा रहा हूँ, अगर आप फॉर्मेट में चलेंगे तो शायद आप बेहतर प्रदर्शन करेंगे। ठीक है, तो ये तो हो गई भाई ज्ञान की बातें। अब आते हैं पढ़ाई की बातों पर। प्यारे बच्चों, Arambh Reloaded सीरीज में आज हम क्या करने वाले हैं, रैंकिंग और रैंकिंग एंड ऑर्डर का रिवीजन करने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसका रिवीजन करके आए होंगे एक न एक बार, क्योंकि आपको जो है मैं पहले ही बता चुका हूं कि कौन से दिन कौन सा चीज़ पढ़ाऊंगा। तो मेरी कोशिश यही रहती है कि आपको चीज़ें बेहतर तरीके से दी जाएँ। आपको क्लासेस मैं पढ़ा चुका हूँ, अब मैं रिवीजन करवा रहा हूँ, तो आप लोग अच्छे तरीके से रिवीजन कर रहे होंगे। चलिए, जितने भी नए बच्चे हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके अलावा ये टेलीग्राम का एक ऐप है जिस पर हमारा चैनल है Rankers NTSE के नाम से, उसको जाकर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इस क्लास की ये पीडीएफ आपको कहाँ मिलती है, जैसे ही क्लास एंड होगी आपको यहाँ पे अपलोड कर दी जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चार बजे आपकी मैथ्स की क्लास चलती है, साढ़े छः बजे की जगह छः ही बजे Chemistry की क्लास चलती है। हालांकि आज नहीं चल पाई किसी कारणवश, बाकी चार बजे वाली मैथ्स की क्लास प्रॉपर चली है आज। स्टैटिस्टिक्स एक नया चैप्टर शुरू हुआ है उसमें। छः बजे साइंस की क्लास और साढ़े सात बजे आपका डेली रिवीजन इसी प्रोसेस में मंडे टू फ्राइडे चला करेगा। अगर आप नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि आप मंडे टू फ्राइडे क्लास किया करिए, सैटरडे प्लस संडे अपना रिवीजन और बैकलॉग को प्रॉपर टाइम दिया करिए। हर चीज़ की playlist अवेलेबल है, आप चाहें तो वहाँ से चीज़ों को देख सकते हैं, कोई क्लास छोटी है तो उसको वहाँ से कवर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप NTSE को लेकर सीरियस हैं, बिल्कुल तैयारी कर रहे हैं, तो आपको ये Test Series परचेज जरूर कर लेना चाहिए। NTSE का Test Series है ये, दो सौ निन्यानवे रुपये अभी प्राइस है, लेकिन फर्स्ट ऑफ सितंबर से ये प्राइस तीन सौ निन्यानवे हो जाएगा। फिर उसके बाद आप मुझे मत कहिएगा कि आपने भैया बताया नहीं था। ये इसलिए हो जाएगा क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने इसमें इंक्लूड की है, तो ये टेस्ट आपका बढ़ जाएगा। तो हो सके तो उससे पहले आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। बहुत सारी चीज़ें इसमें मिल रही हैं, पर्सनल मेंटरशिप मतलब गाइडेंस, आप मेरे से व्हाट्सअप पे ग्रुप, व्हाट्सअप के थ्रू सारी चीज़ें हैं, ये आपको पता ही होंगी। और इसके लिए आपको रैंकर्स लाइव का ऐप डाउनलोड करना होगा, ऐप से जाकर आप चीज़ों को परचेज कर सकते हैं।
आज हमारा एक नया चैप्टर शुरू हो रहा है, रैंकिंग एंड ऑर्डर। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने रिवीजन किया होगा, नहीं भी किया होगा तो मैं थोड़ा सा रिवाइज जरूर आपको करा दूंगा। हल्का हल्का फॉर्मूला, जो तीन इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं जो ज़रूरत पड़ेंगे आपको, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। रैंकिंग एंड ऑर्डर, सबसे पहले मैं आपको रैंकिंग बता देता हूँ कि रैंकिंग के सवाल किस प्रकार से आते हैं। देखो, एक तो आता है टोटल नंबर निकालने के लिए। टोटल नंबर निकालने के लिए फॉर्मूला कैसे होता है, जैसे कोई बंदा है, लेफ्ट से उसकी पोजीशन दे दी गई, मान लो लेफ्ट से उसकी पोजीशन दे दी गई एल, और उसी बंदे की पोजीशन राइट से आर दे दी गई, तो आप टोटल अगर नंबर निकालना चाहते हैं कि उस क्यू में, उस लाइन में कितने टोटल नंबर बंदे हैं, उसका फॉर्मूला होता है लेफ्ट प्लस राइट माइनस वन। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि लेफ्ट और ये जो बंदे की पोजीशन है वो दो बार आ जाती है, इसलिए एक बार उसको हम सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। ठीक है, फॉर्मूला कोई कहीं से बन के नहीं आता है, वो आपके इसी कॉन्सेप्ट से ही बनता है। क्लियर है? ये तो बात हो गई टोटल नंबर की। इसके बाद कॉन्सेप्ट आता है कि मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने रिवीजन जरूर किया होगा, क्योंकि मैं वो बेसिक चीज़ें नहीं बता रहा हूँ कि लेफ्ट से क्या होता है, एबव क्या होता है, बॉटम क्या होता है, स्टार्टिंग क्या होता है, एंड क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। चलिए, इसके अलावा अगर जैसे मान लीजिए कभी-कभी आपको पोजीशन दे दिया जाता है दो बंदों का, जैसे मान लीजिए राम का पोजीशन दे दिया गया लेफ्ट से, राम का पोजीशन लेफ्ट से दे दिया गया और श्याम का पोजीशन लेफ्ट से राइट से दे दिया गया, और आपसे पूछ रहा है कि टोटल नंबर निकालिए, सॉरी आपसे पूछ रहा है कि इन दोनों के मिड में कितने बच्चे होंगे, मिड में राम और श्याम के मिड में कितने बच्चे होंगे। देखिए कॉन्सेप्ट मैं जल्दी जल्दी आपको पढ़ाऊंगा क्योंकि ये चैप्टर मैंने दो घंटे में बहुत प्रॉपर तरीके से पढ़ाया है, वहाँ से आप चाहें तो बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो। बाकी जिन्होंने पढ़ रखा होगा उन्हें तो चीज़ें समझ में आ रही होंगी। तो अगर आपको मिड में बंदे निकालने हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, टोटल आपको दिया रहेगा और ये जो राम का पोजीशन लेफ्ट से है और श्याम का पोजीशन राइट से है, इन दोनों के, इन दोनों का समेशन करना होगा। अगर टोटल की संख्या राम के लेफ्ट और श्याम के राइट से ज़्यादा है, it means इधर और इधर का मिला के टोटल ज़्यादा है, it means ये कौन सा कंडीशन है, ये सेपरेट का कंडीशन है। सेपरेट मतलब अलग अलग। ये ओवरलैप, अभी अब मैं आपको ओवरलैपिंग का भी कंडीशन समझाऊंगा। मैं उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। क्वालिटी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी, ना कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि लाइव चीज़ें हो रही हैं कि या किस तरह से हो रही हैं। ठीक है, चलिए तो प्यारे बच्चों, अगर टोटल ज़्यादा है उस कंडीशन में अगर आपको मिड वैल्यू निकालनी है, मिड वैल्यू, तो आप यह क्या करेंगे, टोटल माइनस राम का लेफ्ट से पोजीशन और श्याम का राइट से पोजीशन, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। क्लियर है? बहुत आसान भाषा में मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर राम का लेफ्ट पोजीशन और श्याम का राइट पोजीशन आपने ऐड किया और ये टोटल से कम आ रहा है, it means ये सेपरेट कंडीशन होगा। इस कंडीशन में अगर मिड की वैल्यू आपको निकालनी है तो ये कंडीशन क्या हो जाएगा, टोटल माइनस राम का लेफ्ट प्लस श्याम का राइट।
क्लियर है? चलिए इसके आगे हम बढ़ते हैं। इसके आगे एक कंडीशन आती है ओवरलैपिंग की। कौन सी कंडीशन आती है? ओवरलैपिंग की, जब चीज़ें एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करती हैं। तो अगर आपको राम की कंडीशन लेफ्ट से दे दी गई कि ये है राम की कंडीशन लेफ्ट से पोजीशन दे दिया गया, और श्याम का पोजीशन दे दिया गया आपको राइट से, ये इसकी पोजीशन यहाँ से यहाँ तक की है और इसकी पोजीशन यहाँ से यहाँ तक की है। अब ये आपको समझ में आ रहा होगा कि ये ओवरलैपिंग का कंडीशन है। ओवरलैपिंग की कंडीशन आपको पता कैसे चलेगी? अगर टोटल जो है वो कम है श्याम के राइट से पोजीशन और राम के लेफ्ट के पोजीशन को ऐड करने पर, अगर आपको पता चला कि टोटल की जो संख्या है, total number of people is less than Shyam के राइट के पोजीशन प्लस राम के लेफ्ट के पोजीशन को ऐड करने पे, तो ये कौन सी कंडीशन है? ये है ओवरलैपिंग की कंडीशन। देखिए, अगर आपको लग रहा होगा कि भैया आप इतना तेज क्यों समझा रहे हैं, इतनी तेज थ्योरी क्यों पढ़ा रहे हैं, क्योंकि ये चैप्टर हम लोगों ने दो क्लास में बहुत ही बेहतर तरीके से ख़त्म किया है। तो वहाँ से अगर आप पढ़ना चाहते हैं फिर से दोबारा, तो चीज़ों को वहाँ से जाकर आप पढ़ सकते हैं। क्लियर है? आप उसके लिए आज़ाद हैं। तो यहाँ पे अगर आपको मिड में निकालना है कि मिड में श्याम और राम के मिड में कितने बच्चे हैं, इसको निकालने के लिए आपको फॉर्मूला लगाना होगा S R plus R L, Ram की पोजीशन लेफ्ट से, श्याम की पोजीशन राइट से एडिशन में से टोटल को सब्ट्रैक्ट करेंगे और टू को भी सब्ट्रैक्ट करेंगे। ये टू क्यों आता है मैं आपको फिर से बता देता हूं, क्योंकि ये जो राम की लेफ्ट से पोजीशन है इसमें जो है वो श्याम की भी पोजीशन आ जाती है, और ये जो राम की, ये जो श्याम की राइट से पोजीशन है इसमें राम की भी पोजीशन आ जाती है। तो जब हम यहाँ पे एडिशन कर रहे होते हैं तो हमारे पास दो डाटा एक्स्ट्रा हो जाता है, इस दो डाटा को हम बाद में सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। क्लियर है? तो फॉर्मूला आपको रटना नहीं है, फॉर्मूला आपको समझना है। अगर आप समझ पा रहे होंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बहुत आसान भाषा में मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसी पर बेस्ड आपके मैक्सिमम और मिनिमम की कंडीशन होती है। फॉर्मूला आसान होता है, इसी पर बेस्ड होता है। Maximum number of people in a queue आप कब निकाल पाते हैं? जब सेपरेट कंडीशन होती है। कब होती है? जब टी जो होता है, टोटल जो होता है, जो मिड में पोजीशन आती है वो आप निकाल पाते हैं मिड में, जब आप देखते हैं कि टोटल जो है वो लेस, सॉरी हाँ ग्रेटर देन है राम के लेफ्ट और राइट के पोजीशन से। कहने का मतलब समझ रहे हैं आप लोग? इस वाले कंडीशन में आपको maximum number of student in the queue मिलेंगे, इस वाले कंडीशन में मिनिमम नंबर मिलेंगे। कोई एक दूसरे के ऊपर ओवरलैपिंग करते हुए आ रहा है तो it means वो लाइन छोटी है। क्लियर है? इन दोनों के बीच में जगह है तो इसका मतलब ये लाइन बड़ी है। क्लियर है? तो ये चीज़ है। मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट अगर आपको निकालना है तो उसके लिए फॉर्मूला क्या होता है? आपको याद है कि मिड इक्वल टू क्या होता है? टोटल माइनस राम का लेफ्ट से पोजीशन, श्याम का राइट से पोजीशन। तो अगर टोटल नंबर निकालना है, ये टोटल नंबर क्या होगा? ये टोटल नंबर मैक्सिमम नंबर होगा। इसका फॉर्मूला होता है मिड में कितनी संख्या है, राम का लेफ्ट से संख्या, श्याम का राइट से संख्या, इनको ऐड कर देंगे। क्लियर है? सही है? चलिए, अगर आपको मिनिमम कंडीशन निकालनी है मिनिमम स्टूडेंट कितने होंगे। तो इस कंडीशन में वो वाला फॉर्मूला लगाएंगे जो आपने अभी निकाला था। मिड इक्वल टू क्या होता है, तो राम का लेफ्ट प्लस श्याम का right minus total minus two. यहाँ से आपको क्या निकालना है, टोटल नंबर। तो टोटल नंबर और ये आएगा मिनिमम, ये हो जाएगा आपका मिड माइनस राम का लेफ्ट प्लस श्याम का राइट प्लस टू। क्लियर है क्या? आ, एक सेकेंड गड़बड़ हो गया, एक सेकेंड सॉरी। आराम से समझते हुए चलिएगा, कहीं भी कोई डाउट होगा तो पूछ लीजिएगा। टी को इधर करते हैं, ये टी मिनिमम हो जाएगा, ये टी मिनिमम क्या हो जाएगा, राम का लेफ्ट प्लस श्याम का right minus mid minus two. Clear है? बाकी चीज़ें वहीं पर रख दी मैंने और इस चीज़ को यहाँ से यहाँ ट्रेवल करा दिया, टोटल को वहाँ, मिड को यहाँ। क्लियर है? डन। इतनी चीज़ें समझ में आई सभी बच्चों को। यही दो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, अगर इस पर भी बेस्ड अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो आप आराम से कर लेंगे। बाकी ज़्यादातर क्वेश्चन आपको एकदम सिंपल आता है इस चीज़ पर, left plus right minus one, या फिर एकदम सिंपली काउंट करने पर क्वेश्चन आते हैं, उसको आप इजीली कर जाएंगे। एक नेक्स्ट टॉपिक होता है ऑर्डर पे। ऑर्डर पर क्या होता है कि आपको बस ध्यान देना होता है कि कौन कौन सी चीज़ें, जैसे हाइट का ऑर्डर पूछ लिया जाता है या फिर लेंथ का ऑर्डर पूछ लिया जाता है, एज का ऑर्डर पूछ लिया जाता है। इस पर बेस्ड क्वेश्चन मैं कराऊंगा आपको, चीज़ें आपको समझ में आएंगी। तो क्या सभी बच्चे क्वेश्चन करने के लिए तैयार हैं? एक बार बता देंगे भाई, क्या सभी के सभी बच्चे क्वेश्चन करने के लिए तैयार हैं? पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। इस क्वेश्चन के लिए आपको मिलते हैं थर्टी सेकेंड और थर्टी सेकेंड के अंदर आपको आंसर देना है और उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन समझाऊंगा। ठीक है प्यारे बच्चों, आराम से लगाइए, हर बच्चे को टाइम मिलेगा, कोई डाउट आएगा आप पूछ सकते हैं। प्रॉपर हर क्वेश्चन के लिए टाइम दूंगा, एकदम चिंता मत करिए। लाइव नहीं भी चल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी चीज़ ऐसे फीलिंग आपको नहीं आएगी कि ये क्वेश्चन, ये सेशन लाइव नहीं है, क्योंकि आप डाउट पूछ सकते हैं, कंटेंट क्वालिटी बढ़िया रहेगी। तो इस तरह की चीज़ें सोचना नहीं है। अगर आप पढ़ने वाले होंगे तो आपको इस चीज़ से कोई दिक्कत नहीं होगी। हालांकि आप बेहतर महसूस कर रहे होंगे कि प्रीमियर क्लासेस ज़्यादा बेहतर है, ठीक है, क्योंकि इसमें बातें कम हो पाती हैं। चलिए, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अटैम्प्ट कर रहे होंगे और अटैम्प्ट करने के बाद आंसर भी दे रहे होंगे। इस तरह के सवाल मैं आपको उस, उस सेशन में करा रखा हूं, लेकिन यहाँ पे अलग है तो आप ये करते हैं। चलिए, in a row of girls Mridula is eighteenth from the right. लड़कियों की एक रो है जिसमें मृदुला जो है वो एटीन फ्रॉम राइट से है। यहाँ पर मृदुला है और ये एटीन फ्रॉम द राइट है। क्लियर, राइट से इसका काउंट किया गया और ये एटीन्थ है। Sanjana is eighteenth from the left. अगर लेफ्ट से काउंट किया गया तो संजना कहीं पे है, मान लीजिए यहाँ पर है, और इसका इसका नंबर क्या आ रहा है, एटीन आ रहा है। ये एटीन पे है, ये एटीन फ्रॉम लेफ्ट है, ये एटीन फ्रॉम राइट है।
If both of them exchange their position, अगर दोनों अपना अपना पोजीशन चेंज करते हैं, ठीक है, मान लीजिए क्या किया, संजना यहाँ पर आ गई और मृदुला यहाँ पर आ गई, फिर उसके बाद कह रहा है Sanjana become twenty fifth from the left. जैसे ही संजना यहाँ पर आई तो संजना क्या हो गई, ट्वेंटी फिफ्थ फ्रॉम the left हो गई। क्लियर है? अब एकदम आप क्वेश्चन को बस लिखिए लिखिए, आपको चीजें समझ में आएंगी। संजना यहाँ पर आ गई, अब इसका पोजीशन क्या हो गया, ट्वेंटी फिफ्थ हो गया। How many girls are there in a row. अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये है कि किसका आपको दोनों पोजीशन पता है, इस पोजीशन का आपको दोनों चीजें पता है, राइट से भी नंबर पता है आपको, इस पोजीशन पे आपको लेफ्ट से भी नंबर पता है। यहाँ पर मान लीजिए एक ही कोई बंदा है, ठीक है, पहले यहाँ पे कौन था, पहले यहाँ पे वो मृदुला थी, मृदुला ही नाम था ना उसका, हाँ मृदुला थी। अब मृदुला का पहले राइट से पोजीशन क्या था, 18 था। यहाँ पर जो संजना आई और संजना का लेफ्ट से पोजीशन, पोजीशन तो वही है, समझिएगा क्वेश्चन को, पोजीशन तो वही है। अब लेफ्ट से भी पोजीशन मिल गई, राइट से पोजीशन मिल गई, तो टोटल निकालने में कोई दिक्कत क्या, बिल्कुल नहीं। तो टोटल इक्वल टू क्या हो जाएगा, left plus right minus one, eighteen plus twenty five minus one, आठ पाँच तेरह, दो एक तीन एक, चार माइनस वन, ये आंसर आ जाएगा फोर्टी टू। ये क्वेश्चन था इंटरचेंज पर, ठीक है, इंटरचेंज कॉन्सेप्ट क्लियर है। इंटरचेंज कॉन्सेप्ट था, लेकिन बेसिक फॉर्मूला आपको यूज करना पड़ा, left plus right minus one. देखिए आपको एक ऐसी पोजीशन पता करनी है जहां पर आपको दोनों डाटा हो, लेफ्ट की पोजीशन राइट की पोजीशन, बस उसके बाद टोटल निकालने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। क्लियर है प्यारे बच्चों, समझने में कोई प्रॉब्लम आ रही है बताना, ठीक है। चलिए चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से लगाएंगे इसको। इसके लिए मैं आपको 20 सेकेंड दूंगा, जल्दी जल्दी अटेम्प्ट करेंगे, कोई दिक्कत आएगी आप पूछ सकते हैं। और क्वेश्चन मैं आपको उसी तरीके से कराऊंगा जिस तरह के आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। लगाइए जल्दी जल्दी, कहीं कोई डाउट आएगा आप एकदम मत सोचिएगा कि भैया अवेलेबल नहीं है, भैया ऑलवेज चैट में अवेलेबल है। मैं आपके लिए कंटेंट की क्वालिटी में कोई डिक्रीमेंट ना आए इसलिए मैं वीडियो को प्रीमियर कर रहा हूँ, ताकि क्योंकि जो जो बीच बीच में लैग होता है उससे बहुत दिक्कत होती है आपको भी और हमको भी। चलिए तो तैयार हैं आप सभी लोग, आइए। Anil and Sunil are ranked seventh and eleventh respectively from the top in a class. Top in a class, top का मतलब भी वही होता है, लेफ्ट मतलब। अगर लेफ्ट से अनिल की पोजीशन दी गई है, अनिल की लेफ्ट से पोजीशन दी गई है आपको कितनी, सेवेंथ, और, अ, सुनील की लेफ्ट से पोजीशन कितनी दी गई है, इलेवेंथ।
Top in a class of thirty first student, total number of student कितने? थर्टी फर्स्ट, मतलब इकतीस, sorry. What will be the respective rank from the bottom in the class? बहुत आसान क्वेश्चन है। आपको क्या करना है, दोनों की राइट से पोजीशन निकालनी है, दोनों की राइट से पोजीशन निकालनी है, तो आराम से आप निकाल सकते हैं। फॉर्मूला आपको याद है, total equal to left plus right minus one. पहले अनिल के लिए निकाल लेते हैं। अनिल का रखते हैं यहाँ पर इकतीस इक्वल टू लेफ्ट से सेवन प्लस राइट माइनस वन, सात में से एक गया छः, इकतीस में से उधर गया तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फिफ्थ। तो भैया अनिल की जैसे ही ट्वेंटी फिफ्थ आई आपको पता चल गया कि option number C will be the correct होगा। लेकिन अगर आप इसको क्रॉस चेक करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि आपका आंसर सही है या गलत है, तो आप इसको क्रॉस चेक कर लीजिए। क्रॉस चेक करते हैं, टोटल का वैल्यू हो गया इकतीस। अब मैं सुनील के लिए निकाल रहा हूँ, लेफ्ट, लेफ्ट से eleven plus R minus one, इकतीस में से एक गया दस, दस उधर गया तो इक्कीस, आर इक्वल टू क्या आ गया इक्कीस। तो भैया सुनील की पोजीशन इक्कीस आ रही है और अनिल की पोजीशन ट्वेंटी फिफ्थ आ रही है। किसी को कोई प्रॉब्लम, किसी को कोई दिक्कत? रैंकिंग एंड ऑर्डर से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। कितना आएगा? एक क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, कहीं पे कोई डाउट होगा पूछ लीजिएगा प्यारे बच्चों। बिल्कुल भी क्लास छोड़ के जाने की जरूरत नहीं है, बहुत सारे सवाल लेकर आया हूँ, बहुत सारे <coughs> प्रीवियस ईयर के भी सवाल लेकर आया हूँ, तो मेक श्योर सारे के सारे बच्चे पूरे सेशन में लगातार बने रहेंगे। अगला सवाल, A is shorter than B, ये ऑर्डर पे है, ठीक है। मैंने आपको बताया था ना कि ऑर्डर पे भी क्वेश्चन आते हैं और रैंकिंग पे भी क्वेश्चन आते हैं। चलिए इसको पढ़ते हैं, एक बार आप लोग अटेम्प्ट करिए। थर्टी सेकेंड मैं दे रहा हूं आपको, एक बार आप लोग अटेम्प्ट करिए। चैट बॉक्स में लगातार लिखते रहिए, किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई डाउट है तो पूछते रहिए। किया जाए, आइए। A is shorter than B but much taller than E. A जो है वो बी से तो छोटा है, ए जो है वो बी से तो छोटा है, but much taller than E, E से काफी बड़ा है। C is the tallest, C तो सबसे बड़ा है। D is shorter than A, D जो है वो ए से छोटा है। मान लीजिए यहाँ पे भी हो सकता है, हो सकता है यहाँ पे भी हो सकता है। एंड टॉलर देन ई, अगर टॉलर है तो भैया ई के ऊपर ही आएगा। Which one is the shortest? अब बता दो भाई, आपके सामने बना हुआ है, आपके सामने बना हुआ है, आपको कोई दिक्कत है इसका आंसर देने में? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल आंसर देने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई। क्लियर है? सी सबसे लंबा होगा, बी उससे छोटा, ए उससे छोटा, डी उससे छोटा और E will be the shortest. हमने क्या किया, हमने कुछ अलग किया यहाँ पर? बिल्कुल नहीं। मैंने क्वेश्चन को धीरे धीरे पढ़ा, उसको यहाँ पर लिखा और जैसे जैसे कहा था वैसे वैसे कर दिया, आंसर मेरे सामने है। यही काम आपको ऑर्डर वाले क्वेश्चन में करने हैं। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर है। अगर आपको ऑर्डर अब समझ में आ गया है तो आप जल्दी से मुझे आंसर दे दीजिए। अगर कहीं पर कोई त्रुटि हो जाती है, कोई गलती हो जाती है कि मैंने आंसर गलत बता दिया या फिर मैंने कुछ गलत सोच लिया, तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली चैट में बताना है। मैं चैट में ही अवेलेबल रहूँगा, उस डाउट को वहीं पर क्लियर कर लेंगे। या फिर अगर आप बाद में वीडियो देख रहे हैं, बहुत बाद में, तो आप कमेंट कर दीजिएगा कि भैया इस पोजीशन पे आपने ये वाली गलती कर दी है, शायद इसका आंसर ये होगा, तो मैं उस चीज़ को करेक्ट करने की कोशिश करूंगा और उसी कमेंट में आपको समझा दूंगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर, सारे बच्चे कर रहे हैं भाई? चलिए सेव खा रहा था, चलो। A is richer than B, A जो है वो बी से अमीर है, अच्छा ठीक है। C is richer than A, C जो है वो ए से भी अमीर है। D is richer than C, थोड़ा सा इधर लिखते हैं, रुक जाओ। कह रहा है कि ए जो है वो बी से अमीर है, C is richer than A, C जो है वो ए से भी अमीर है। D is richer than C, D जो है वो सी से भी रिचर है। E is the richest of all, E सबसे अमीर है। If they are made to sit in the above degree of richness, who will be the middle position? Central position में कौन है? अब सामने आपके ग्राफ बना हुआ है, बता दीजिए सेंट्रल पोजीशन में कौन है। इससे आसान क्वेश्चन मिलेगा क्या? डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत ही आसान सवाल था, इसी तरह के सवाल आपके एग्जाम में भी आते हैं, तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, आप आराम से एग्जाम में कर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी ऑर्डर का क्वेश्चन है। अभी रैंकिंग के भी क्वेश्चन आएंगे, बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन मैंने लिए हैं, सब टाइप के क्वेश्चन आपके पास आएंगे। चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फाइव, जल्दी जल्दी लगाइए भाई, सारे के सारे बच्चे अटेम्प्ट करेंगे, किसी को भी कोई दिक्कत होगी वो पूछ लेगा। आ रहा है समझ में? अच्छा लग रहा है? चलिए, Ashok is older than Suresh, Ashok जो है वो सुरेश से ओल्डर है। Vivek is not youngest, Vivek सबसे यंगेस्ट नहीं है, विवेक कहीं भी हो सकता है। Raju is older than Ashok and Vivek is not older than Suresh. Raju जो है वो अशोक से ओल्डर है, मतलब राजू ऊपर आएगा, और Vivek is not older than Suresh, Vivek जो है वो सुरेश से ओल्डर नहीं है, मतलब उससे, उससे कम का ही एज होगा। Which one of the following statement must necessary be true. अब यार देखो यहीं पर एक कंडीशन गड़बड़ मुझे दिखाई दे रही है, एक बार फिर से पढ़ते हैं। Ashok is older than Suresh, ये तो सही है, अशोक ऊपर है। Vivek is not youngest, Vivek जो है वो यंगेस्ट नहीं है। Raju is older than Ashok, Raju जो है वो अशोक से ओल्डर है, ठीक है। And Vivek is not older than Suresh, Vivek जो है वो सुरेश से ओल्डर नहीं है, इसकी it means younger है, क्लियर है। या फिर हो सकता है कि बराबर भी हो सकता है, सुरेश और विवेक बराबर भी हो सकते हैं, एक सेम एज के हो सकते हैं, या फिर विवेक जो है वो कम एज का हो सकता है। क्योंकि यहाँ पे एक बात ये भी कही गई थी कि Vivek is not youngest, youngest सबसे नहीं है, सबसे जवान नहीं है। तो यहाँ पे देखते हैं कि, अ, which one of the following statement must necessary be true, कौन से ऐसे स्टेटमेंट है जो एकदम जरूरी है कि वो ट्रू ही होंगे। Vivek is as old as Ashok, Vivek Ashok के एज के बराबर है, बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि सुरेश से ज़्यादा ओल्डर है अशोक, तो ये ऊपर ही होगा, तो ये स्टेटमेंट गलत लग रहा है मुझे। Vivek is as old as Raju, Vivek जितना एज का होगा उतना राजू भी होगा, बिल्कुल नहीं। Vivek is as old as Suresh, Vivek जो है वो सुरेश के इतने एज का होगा, ये क्वेश्चन, ये स्टेटमेंट सही लग रहा है इस वाले फिगर से, तो ये वाला क्वेश्चन, ये वाला ऑप्शन तो सही है, only third. Suresh is younger than Vivek, Suresh जो है विवेक से यंगर हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं, क्योंकि Vivek is not older than Suresh. अगर विवेक ओल्डर नहीं है सुरेश से तो it means विवेक क्या है, यंगर है, एल्डर नहीं है तो क्या है, यंगर है। तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है? Option number third will be the correct answer, C option will be correct. Clear है बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्लियर है, समझ में आ रहा है सबको? किसी को ऊपर प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। चलिए इस क्वेश्चन के लिए सबसे पहले आप ये वाला अटेम्प्ट करेंगे, इसके लिए आपको मैं देता हूँ थर्टी सेकेंड, आराम से एकदम अटेम्प्ट करिए बिना जल्दबाजी के, सोच समझ के ही आंसर दीजिए। डन है प्यारे बच्चों? ऑर्डर निकालने में कोई दिक्कत नहीं ना? ठीक है, कोई भी बच्चा यहाँ पे परेशान नहीं होना चाहिए कि उसको कोई ये चीज़ नहीं समझ में आ रही है, समझ में आएगी अगर आप वो पिछली दो क्लासेस देख कर आए होगे रैंकिंग एंड ऑर्डर की, जो मैंने प्लेलिस्ट में कवर करा रखी है, पूरा सेशन हो चुका है, यहाँ पे रिवीजन चल रहा है, तो रिवीजन हम क्वेश्चन से ही करेंगे, ठीक है। चलो तो प्यारे बच्चों बिल्कुल तैयार होंगे मैं उम्मीद करता हूँ।
P Q R S T are five friends, चार पांच फ्रेंड है भाई। Q is elder to T, Q जो है वो टी से ज़्यादा उम्र दराज है, ठीक है भाई। Are is younger to P, ये याद रखिएगा कि आर जो है वो पी से छोटा है, क्लियर है। P is younger to T, P जो है वो इससे छोटा है तो पी यहाँ आ जाएगा, आर यहाँ कहीं आ जाएगा। S is elder to P, S जो है वो एल्डर है पी से, S is elder to P. अब यहाँ पे कहीं पे भी एस आ सकता है, एस यहाँ पे भी आ सकता है, एस यहाँ पर भी आ सकता है, एस यहाँ पर भी आ सकता है। ऑल पॉसिबिलिटीज आर पॉसिबल, ठीक है। बाकी तो कोई डाटा नहीं दिया गया, एक बार मिला लेते हैं। Q is elder to T, बिल्कुल क्यू एल्डर दिख रहा है। R is younger to P, बिल्कुल दिख रहा है। P is younger to T, बिल्कुल दिख रहा है। S is elder to P, यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है। ऐसे ही आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। Who among the following is the eldest, इसमें से सबसे एल्डेस्ट कौन है? कहोगे भैया एस भी हो सकता है, क्यू भी हो सकता है। तो यहाँ पे डाटा क्या हो जाएगा, डाटा इनएडिक्वेट हो जाएगा, मतलब डाटा की कमी है। क्योंकि अगर आपको यहाँ पे दिया रहता है कि एस is above Q और S is not between T, तो आपके पास एक डाटा आता तो आप कंफर्म कह सकते हैं कि एस यहाँ है कि यहाँ है कि यहाँ है। एस की पॉसिबिलिटी तीनों जगह है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, इसमें डाटा इनएडिक्वेट का ऑप्शन आप क्लिक करेंगे। क्लियर है बच्चों, किसी को कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से बता दीजिए मुझे, यहाँ पे फिगर आपके सामने है। Who among the following is youngest, इनमें से सबसे जवान कौन है भाई, यंगेस्ट कौन है? ये तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, मैं मुझे पता है, आंसर दे रहे होगे तुम लोग। डन, चलो बहुत बढ़िया। आर आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है क्योंकि भैया इतना तो डाटा है हमारे पास कि यंगेस्ट हम बता सकते हैं। इसमें हम कहीं से डाटा इनएडिक्वेट नहीं क्लिक करेंगे। R will be the answer our. Clear है? चलिए चलिए भाई, रैंकिंग का फिर से सवाल आ गया है, मजा आ जाएगा, आराम से करिएगा। थर्टी सेकेंड में आपको दूंगा क्योंकि रैंकिंग के सवाल को लगाने में थोड़ा टाइम लगता है। किसी को कोई डाउट होगा वो पूछ लेगा, ठीक है। Sessions are very important for you, point of view अगर आपके एग्जाम से देखा जाए तो। चलिए, बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत ध्यान से इसको समझने की कोशिश करेंगे। In a class Vidya rank seventh from the top. चलिए ये मैं लाइन बना दिया, सेवेंथ फ्रॉम द टॉप मतलब लेफ्ट से सेवेंथ है, कौन है? विद्या है।
Divya is seven rank ahead of Megha, सात रैंक आगे है मेघा से, and three rank behind Vidya. तो हम यहाँ से पता कर सकते हैं कि ये थ्री रैंक बिहाइंड मतलब एक रैंक आठ नौ दस, क्लियर है। टेंथ रैंक पे, टेंथ रैंक पे कौन है? दिव्या है। और ये याद रखिएगा कि यहाँ से हमको पता चल जाएगा कि मेघा का रैंक क्या है। Divya is seven rank ahead of Megha, इससे कितनी आगे है? आ, मेघा से सात रैंक आगे है, तो मेघा का रैंक क्या हो जाएगा? कहोगे भैया सेवनटीन हो जाएगा। ये चीज़ क्लियर है क्या सबको? देखो यहाँ से अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह और ये सत्रह, इसके आगे कितने? एक दो तीन चार पाँच छः सात रैंक आगे कौन है? दिव्या है। यही चीज़ लिखा हुआ है, Divya is seven ranks ahead of Megha. ये किसका रैंक है? ये मेघा का रैंक है। चलिए, और थ्री रैंक बिहाइंड विद्या, ये तो क्लियर हो गया। Sushma who is fourth from the bottom, Sushma कहीं लाइन में पीछे है, पीछे से उसका नीचे रैंक कितना है? फोर्थ है, फोर्थ फ्रॉम द बॉटम, ये है सुषमा का रैंक। अच्छा, is thirty two rank behind Megha, Megha से कितनी रैंक बिहाइंड है? थर्टी टू रैंक। अब यहां से आपको चीजें पता चल जाएंगी तुरंत। क्या पता चलेगा? सेवनटीन्थ रैंक है मेघा का लेफ्ट से, और अगर राइट से देखेंगे तो कैसे पता चलेगा? इसके बत्तीस रैंक पीछे कौन है? चौथी जो पीछे से है सुषमा, बत्तीस, यहाँ पे one two three, one two three four, ये सबसे लास्ट बंदा होगा, ये वाला बंदा सबसे लास्ट होगा बच्चों, ये क्लियर है, क्योंकि पीछे से इसका चौथा रैंक है। समझने की कोशिश करिएगा, बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट है। मेघा जो होगी वो कहाँ पे ये लिखा बत्तीस रैंक बिहाइंड मेघा, ये जो बंदी है ना ये बत्तीस रैंक बिहाइंड है, मतलब सत्रह में अगर बत्तीस आप जोड़ देंगे तो सात दो नौ तीन एक चार, उनचासवीं रैंक पे कौन होगी? फोर्टी नाइन्थ रैंक पर कौन होगी? आपके लेफ्ट से ये जो बंदी है कौन है? सुषमा। क्लियर है? जा रख ला रख ला, लगाया जाए भाई। चलिए, एक क्यू है, एक पंक्ति है और boys Sohan is ninth from the back, Ramesh place place is eighth from the front. Ramesh जो है वो आगे से किस पोजीशन पर है? आठवें पर है, और सोहन जो है वो पीछे से किस पोजीशन पर है? नाइन्थ पर है। Radhe is standing in the middle of two, Radhe जो है इन दोनों के बीच में कहीं पर खड़ा है। ये है राधे भैया, सलमान खान वाला है। What could be the minimum number of boys standing in the queue?
अब यहाँ पे बच्चों को लगेगा कि भैया हम फॉर्मूला लगा लेंगे सीधा, कौन सा मिनिमम नंबर निकालने के लिए हम क्या करते हैं, मिनिमम नंबर निकालने के लिए हम हम लोग लगाते थे भैया left plus right minus mid minus two. लेकिन क्या आपको मिड की संख्या दी गई है क्या? नहीं। तो यहाँ पे आपको कॉन्सेप्चुअली आगे बढ़ना है। देखिए कॉन्सेप्चुअली आगे कैसे बढ़ेंगे, देखिए in a queue of boys Sohan is ninth from the back. अगर Sohan ninth from the back है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ बंदे मैं खड़ा कर दूं, अगर मैं नौ बंदे खड़ा कर दूं और यहाँ पे मैं कह दूं कि ये सोहन है, समझिएगा क्वेश्चन को, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। ये मैं कह दूं कि आपसे ये सोहन है और ये पीछे से कितने पर आ गया आप, नौवें पर आ गया। अरे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौवें पर, ठीक है। Ramesh place is eighth from the front. यहाँ से मैं कह दूं कि रमेश जो है आगे से आठवें पर है, क्योंकि हमें मिनिमम नंबर पता करना है। अब मिनिमम नंबर के लिए हम ओवरलैपिंग वाली कंडीशन चलाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। यहाँ पे मैं कह दूं कि ये रमेश है। अब कह रहा है कि Radhe is standing in middle of two, Radhe इन दोनों के मिडल में खड़ा है। इधर तीन तीन छः, टोटल मिडल में बंदे कितने खड़े हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। लेकिन अगर इनके बीच में टोटल छः बंदे हैं तो भैया क्या शरीर काट के इसके बीच में कोई खड़ा होगा? राधे या तो ये होगा, राधे या तो ये होगा, लेकिन हमें एक ही पॉसिबिलिटी चाहिए, राधे एकदम एग्जैक्ट इन दोनों के मिडल में होना चाहिए। जितने बंदे इधर मिडल राधे के इधर होने चाहिए उतने ही बंदे इधर होने चाहिए। तो ये कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही है। तो हम क्या करेंगे, हम चलो एक बंदा और बढ़ा लेते हैं। हम क्या करेंगे, एक बंदा और बढ़ा लेते हैं, ठीक है। समझिएगा क्वेश्चन, जिसको भी डाउट होगा वो फिर से पूछ लेगा या वीडियो को दोबारा देख लेगा, दोनों कंडीशन को समझने की कोशिश करेगा। यहाँ पे मैं एक बंदा और बढ़ा लेता हूँ, तो यहाँ से मैं कहता हूँ कि अब पीछे से जो है वो ये क्या नाम है कि आपका आ, कौन था, सोहन, सोहन पीछे से अब नौवें पर आएगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये आएगा सोहन। क्लियर है। अब यहाँ से हम काउंट करेंगे कि राधे भैया कहाँ, अरे सॉरी रमेश जी कहाँ खड़े होंगे, तो ये हो जाएंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठवें पर, ये एक पोजीशन होगी रमेश की। अब हमें यहाँ से देखना है कि राधे की पोजीशन क्या होगी, इन दोनों के बीच में एग्जैक्ट मिल रही है क्या, इन दोनों के बीच में कितने बंदे हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो ये जो बंदा है ये कौन होगा, सलमान खान।
राधे, ठीक है, ये कौन होगा? राधे होगा। तो ये वाली पोजीशनिंग बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि ये देखो इसके ज़्यादा नंबर बढ़ाओगे तो हमें तो मिनिमम खोजना है, हमें क्या खोजना है? मिनिमम खोजना है, इसलिए कौन सा आंसर होगा? ऑप्शन नंबर बी। पहले बार पहले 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 मुझे बताओ कि ये चीज़ तो सबको समझ में आया कि नहीं आया। मिनिमम नंबर के लिए हमने कोई फॉर्मूला यूज नहीं किया क्योंकि हमारे पास मिड का नंबर नहीं था। हमने यहाँ पे कॉन्सेप्ट लगाया, कॉन्सेप्ट इस तरह से लगाना था कि ओवरलैपिंग की कंडीशन हो, क्योंकि मिनिमम नंबर निकालना था। तो समझ में आया? देखो अगर मैक्सिमम नंबर होता ना तो यही कंडीशन दूसरी हो जाती, यहाँ से हम ये पोजीशन निकालते आठ, यहाँ से ये पोजीशन लगाते नौ, फिर इन दोनों के बीच में हम बंदे चाहे जितने खड़े करते तो मैक्सिमम नंबर बहुत ज़्यादा आ जाता, तो इससे ये क्वेश्चन इन्फानाइट में चला जाता। इसलिए मिनिमम क्वेश्चन, मिनिमम क्वेश्चन के तरीके से सॉल्व करना वॉज वेरी इजी। क्लियर है? समझ में आया? बढ़े आगे, चलो बस ऐसे ही समझते चलिए दोस्तों, चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर नाइन, फटाफट फटाफट। किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो चैट बॉक्स में लिखिए कि भैया इस क्वेश्चन में यहाँ दिक्कत आ रही है, जल्दी से समझा दीजिए, I will. Okay चलो, if all the numbers from the 7 to 59 which are divisible by 3 are arranged in descending order, घटते हुए क्रम में ऑर्डर में लिखा जाए तो which number will be the 10th place from the bottom, पीछे से दसवें पर कौन होगा। चलो पीछे से ही लिख लेते हैं भाई। तो सेवन के बाद कौन सा नंबर आएगा? नाइन, फिर बारह, फिर पंद्रह, फिर अठारह, फिर इक्कीस, फिर चौबीस, फिर सत्ताईस, फिर तीस, तैंतीस, छत्तीस, उनतालीस। यहीं से आप खोज लीजिए क्योंकि आपने पीछे से लिख रखा है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, मिल गया आंसर। ये होता है जल्दी निकालने का तरीका। अब यहीं पे कोई बच्चा क्या करता है, पूरा उनसठ तक लिखता, फिर टेंथ काउंट करता है तो उसको लेट होता। हमने पीछे से ही लिख दिया क्योंकि हमें पीछे से ही काउंट करना था। ठीक है, डन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, मजा आ जाएगा। चलो जल्दी से प्यारे बच्चों, किसी को कोई दिक्कत होगी पूछ लेगा, एकदम चिंता नहीं करेगा। लगाया जाए भाई क्वेश्चन। चलो, in a class of thirty five student, एक क्लास है जिसमें टोटल पैंतीस बच्चे हैं। Kunal is placed seventh from the bottom. Kunal की राइट से पोजीशन आपको कितनी दी गई है? सेवेंथ। कुणाल की राइट से position seven. As Sonali is placed ninth from the top. Sonali जो है वो टॉप से मतलब लेफ्ट से इनकी पोजीशन दी गई है ninth.
टोटल 35 स्टूडेंट। तो आपको पता चल गया ये कंडीशन कौन सी है, सेपरेट कंडीशन है। कौन सी कंडीशन है, सेपरेट कंडीशन है। तो भैया सेपरेट कंडीशन आपको चीज़ें समझ में, फॉर्मूला याद है ना। सेपरेट कंडीशन में अगर आपको मिड वैल्यू निकालनी है तो ये क्या हो जाता है, total minus left plus right. Clear है? अच्छा आगे बढ़ते हैं। Pulkit is placed exactly between in between two, what is Kunal position from the Pulkit. पहले कैलकुलेट करते हैं चीज़ों को। तो भैया कुणाल का राइट से पोजीशन मैं लिख देता हूँ यहाँ पे सेवेंथ, ये है कुणाल जी हमारे साइंस वाले सर। और सोनाली मैम, कोई मैम है, सर को पसंद आ गई होंगी। हम्म चलो सर से पूछना कि सर आपको सोनाली मैम पसंद आ गई है क्या। आ, आगे बढ़ते हैं। Sonali is placed ninth from the top, काफ़ी आगे हैं सर से, सर पीछे से सातवें पे है और सोनाली मैम आगे से नौवें पर हैं। Pulkit is placed exactly between the two. अब यहाँ से आपको क्या कैलकुलेट करना है, पहले मिड का नंबर निकाल लेते हैं। टोटल नंबर पैंतीस, नौ सात सोलह, और यहाँ से सब्ट्रैक्ट करेंगे सोलह चार बीस, पंद्रह चार उन्नीस। तो भैया इन दोनों के बीच में कितने बंदे होंगे, उन्नीस बंदे होंगे। उन्नीस में आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि नौ बंदे इधर होंगे और नौ बंदे इधर होंगे, नौ बंदे इधर, नौ बंदे इधर, ये होगा पुलकित। तभी तो टोटल बीच में कितने आ जाएंगे, उन्नीस बंदे। अगर आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, तो मेरा आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अब कह रहा है कि what is Kunal's position from the Pulkit. Pulkit से कुणाल की पोजीशन कौन सी है। भैया पुलकित अगर यहाँ खड़ा है, पुलकित के बाद ये दूसरा, ये तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, देखो ये पुलकित है, पुलकित के बाद जो बंदा होगा वो पहला होगा। इसी तरह से पुलकित के बाद नौ बंदे हैं, नौ बंदे के बाद ये दसवां बंदा कौन होगा, कुणाल होगा। ठीक है, पुलकित से कुणाल की पोजीशन कौन सी होगी, दसवीं पोजीशन होगी। क्लियर है क्या सबको? भाई ये जो पहला बंदा होगा ना, इसकी पोजीशन पहली कहलाती है, फिर दूसरा बंदा दूसरी। टोटल यहाँ पे नौ बंदे हैं, तो इन लो नौवां बंदा होगा उसकी नाइन्थ पोजीशन होगी, उसके बाद कुणाल मिलेगा ना, क्योंकि इन पुलकित और कुणाल के बीच में नौ बंदे हैं, तो दसवां बंदा कौन होगा, कुणाल होगा। ठीक है, क्लियर है कुणाल सर आपके। सुना सोनाली मैम काफ़ी आगे हैं उनसे। चलो अगला सवाल जल्दी जल्दी लगाइए भाई, अभी तो बहुत सारे सवाल लगाने हैं, कृपया थोड़ा फास्ट होइए आप लोग। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ लगाया जाए, चीज़ें क्लियर हो रही हैं अब तो समझ में आ रहा होगा। आ जाओ। Student line up in a queue in which Ashish stands fifteen from the left. Ashish जो है वो लेफ्ट से फिफ्टीन पर है, ये है आशीष भैया फिफ्टीन पर है। Sachin is seventh from the right, Sachin जो है वो राइट से कितने पर है, सेवेंथ पे है। If they interchange their position, अगर यहाँ पे सचिन आ जाए, यहाँ पे कौन आ जाए, आशीष आ जाए।
And Sachin would be fifteenth from the right. जैसे ही यहाँ पर सचिन आएगा इसकी राइट से पोजीशन मिल जाएगी कितनी, 15 मिल जाएगी। How many students are there in a queue. अब बस इंटरचेंज वाला आपको पता ही है कि जिसकी पोजीशन आपको पता होगी, यहाँ की पोजीशन आपको पता है लेफ्ट से भी राइट से भी, तो आप फॉर्मूला क्या लगा लेंगे भाई, पंद्रह प्लस पंद्रह माइनस एक। डन। अरे इस छोटे छोटे सवालों में तो किसी भी बच्चे को कोई डाउट नहीं आएगा, मैं एकदम अच्छे से जानता हूँ। चलो अगला सवाल, NTSE Stage 2। चलो जल्दी से 30 सेकेंड, बढ़िया है, मजा आ जाएगा। अभी एक कॉन्सेप्ट इस पर पढ़ा है आपने, देखता हूं कौन लगा पाता है। एक कॉन्सेप्ट, एक क्वेश्चन इसी कॉन्सेप्ट लगाया है, कैसे कॉन्सेप्चुअली आगे बढ़ते हैं ये चीज़ मैंने आपको सिखा रखा है। और इस क्वेश्चन को जो बंदा लगा लिया, मैं समझूंगा कि उसको रैंकिंग ऑर्डर के एक भी सवाल में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। जो बंदा इस सवाल को लगा लिया, जो बंदा या बच्ची। चलिए लगाया जाए भाई, सबके आंसर्स आ रहे हैं, आ जाओ। Ramesh is seventh from the back. Ramesh की पोजीशन पीछे से कितनी है, सेवेंथ है। One two three four five six and seven, clear है। ये है भैया Ramesh. Suresh is standing front, sixth from the front. Suresh जो है आगे से छठे पर है, लेकिन आगे ध्यान रखिएगा only Shyam is standing between in the two. आगे से जो भी इसकी पोजीशन होगी समझिएगा, रमेश और श्याम के बीच में सिर्फ दो बंदे आने चाहिए। अब आप कहोगे कि भैया हमारा पोजीशन हम रख देते हैं कि यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे हम रख देते हैं किसको, श्याम को, सॉरी सुरेश को। लेकिन यहाँ से रमेश और सुरेश के बीच में कितने बंदे हो गए, चार। ये नहीं चाहिए हमें, क्या चाहिए कि इन दोनों के बीच में कितने बंदे होने चाहिए, सिर्फ और सिर्फ एक। तो भैया अगर रमेश की ये पोजीशन आ रही है लास्ट से, तो सुरेश यहीं कहीं खड़ा होगा, यहीं खड़े, मतलब इसके आगे भी बंदे होंगे। क्लियर है, कितने बंदे होंगे, सुरेश की पोजीशन क्या होनी चाहिए, छठी होनी चाहिए। ये अगर सिक्स है, ये फाइव है, ये फोर है, तो यहाँ तीसरा बंदा होगा, दूसरा बंदा होगा और पहला बंदा होगा। क्लियर है, तभी तो इन दोनों के बीच में एग्जैक्ट सिर्फ एक बंदा होगा और वो बंदा कौन होगा, वो श्याम होगा। क्लियर है, तो अब आप काउंट कर लीजिए कि टोटल कितने हैं, छः सात आठ नौ और दस। मजा आया, सवाल बढ़िया था। सोच पा रहे हो कि नहीं, सोच पा रहे हो कि नहीं, सोच पा रहे होगे। यही तरीका है। आप देखो क्वेश्चन को समझो, सिर्फ फॉर्मूले रटने से काम नहीं हो पाएगा कि फॉर्मूला रट लिया आंसर हो जाएगा, नहीं। क्वेश्चन को पढ़ो, जो भी चीज कह रहा है इंप्लीमेंट करो।
ठीक है, पहली बार में दिक्कत होगी, बट एक बार जब समझ जाओगे तो ऐसा क्वेश्चन कभी भी मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, चलो अगला सवाल आ गया है भाई दिल्ली 2016 का, जल्दी से सारे के सारे बच्चे लगाएंगे। हम्म, अब फटाफट लगाइए भाई। चलिए, तो सवाल कुछ इस प्रकार से है, if the first half of the English alphabet is reversed. ऐसा सवाल मैंने एक उसमें भी पूछा था ना आपके वीकली टेस्ट में। दूसरे वीकली टेस्ट के लिए तैयार हैं भाई? कल के बाद परसों वीकली टेस्ट होगा, तैयार रहिएगा। और जो जो अभी तक वो Test Series नहीं परचेज किए, जितना जल्दी हो सके परचेज कर लो। हालांकि तब वीकली टेस्ट आपका छूट रहा होगा, बाद में वीकली टेस्ट दोगे तो कोई मजा नहीं आएगा। वीकली का वीकली देते जाओगे तो आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता जाएगा। चलो, if the first half of the English alphabet is reversed, मतलब शुरू से लेकर फर्स्ट हाफ तक कहाँ तक होता है, कहोगे भैया एम तक होता है। इसको हमने क्या कर दिया, रिवर्स कर दिया, मतलब ऐसे लिख दिया एम एन, अरे एन कहाँ आ जाएगा, एल के जे, ठीक है, इस तरह से लिख दिया। ए यहाँ से B C D E F G H I, ठीक है। और क्या कह रहा है, and so is the second half, और जो सेकेंड हाफ है उसको मैंने उसी तरह से लिख रखा है, मतलब एम के बाद यहाँ N O P Q R S T U V W X Y और जेड। क्लियर है? अच्छा, then which letter is seventh to the right, कौन सा लेटर जो है सातवां होगा राइट से, of the twelfth letter from the left side. सबसे पहले आपको twelfth letter from the left side निकालना होगा। Twelfth letter from the left side कौन सा हो जाएगा, कहोगे भैया बी हो जाएगा। Which is seventh to the right of the, seventh to the right of the, इसके सेवेंथ पर कौन है? अब यहां से देखिए, एक दो तीन चार पांच छह सात। बढ़िया क्वेश्चन था भाई, बढ़िया क्वेश्चन था, पोजीशन में बढ़िया क्वेश्चन मिल गया, अल्फाबेट का भी यूज हो गया, अल्फाबेटिकल टेस्ट भी हो गया यहाँ पर आपका। डन, तो S will be the correct answer. Done है प्यारे बच्चों, कहीं कोई डाउट होगा पूछ लीजिएगा, ठीक है। बहुत बच्चे यही कंफ्यूज होते हैं कि भैया हम बी को पहला क्यों नहीं मानते। भाई आप यहाँ पे खड़े हो, आपके आगे जो बंदा होगा वही तो आपके लिए पहला बंदा होगा राइट में, आपके आपके बगल में कौन खड़ा है वही तो आपके लिए पहला बंदा, आप खुद ही पहले बंदे हो जाओगे। आपके राइट में कौन खड़ा है वो आपका पहला बंदा होगा ना। ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठवां, ये सातवां, यही आपको चाहिए। डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मध्य प्रदेश 2013। नेक्स्ट क्वेश्चन मध्य प्रदेश 2013।
लगा रहे हैं भाई, समझ में आ रहा है कुछ? हवा लग रहा है? थर्टी सेकेंड मिला हुआ है, जल्दी जल्दी अटेम्प्ट करिए, सोचिए क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको पकड़िए, फिर लगाइए। चलिए पढ़ते हैं भाई। Manisha rank sixteen from the top and twenty ninth from the bottom. Manisha जो है ऊपर से सोलहवें नंबर पर आती है, ये आती मत समझिएगा नहीं तो कंफ्यूज आ गए। मनीषा एक बंदा है, मनीषा एक बंदा है, क्यों? क्योंकि अभी पता चल जाएगा। Among those who passed an examination, six boy did not appear in examination and five failed. How many boys were there in the class? तो मनीषा एक लड़का है, किसी भी प्रकार से लड़की मत समझ लीजिएगा, मनीष इसको समझ लीजिएगा। तो ऊपर से सोलह नंबर, सोलहवां पोजीशन है, नीचे से इसका कितना हो गया पच्चीस, उनतीसवां। तो एक इसमें सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें क्या पता चल जाएगा कितने बच्चे पास किए हैं एग्जामिनेशन को। तो नौ छः पंद्रह, दो एक तीन चार, पैंतालीस, पैंतालीस माइनस एक चौवालीस। तो टोटल चौवालीस बच्चे पास किए हैं, क्योंकि ये जो रैंकिंग है इसकी पास हुए बच्चों में है। Six boy did not appear, छः बंदे ऐसे हैं जो पेपर ही नहीं दिए हैं, पांच बंदे जो हैं वो फेल्ड हो गए हैं, पांच बच्चे फेल हो गए हैं, तो कितने हो गए पचपन। अब आपसे क्या पूछ रहे हैं, how many total. Done. Doubt बस इतना हो सकता था कि मनीषा, हम लोग सोच सकते थे कि लड़की है तो लड़की कहाँ से आ जाएगी, क्या मनीषा को बाहर निकालना पड़ेगा? नहीं, ऐसा नहीं है, मनीषा एक लड़के का नाम है। ठीक है प्यारे बच्चों, क्लियर है? चलिए अगला सवाल, बिहार 2020। प्यारे बच्चों आराम से क्वेश्चन को करिएगा, कहीं कोई डाउट होगा पूछ लीजिएगा। बहुत ही आसान आसान सवाल आते हैं, मैं बता रहा हूँ कि आप मेरी क्लासेस करके जाइएगा, एग्जाम में कोई ऐसा सवाल आपको नहीं मिलेगा जो आप कभी भी क्लास में अटेम्प्ट ना किए होंगे। ठीक है, चलिए तैयार हैं अगले सवाल के लिए भाई सभी बच्चे। In a row of boys if A who is tenth from the left, एक बॉयज का, बॉयज की पंक्ति है भैया, ए जो है वो लेफ्ट से कितनी पोजीशन पर है, टेंथ पर है इधर से, and B who is ninth from the right, B इधर क्या है, राइट से नाइन्थ पर है। अच्छा, इंटरचेंज देयर पोजीशन, यहाँ पर ए आ गया, यहाँ पर, अरे सॉरी, यहाँ पर बी आ गया, यहाँ पर ए आ गया। A becomes fifteen from the left, यहाँ जैसे ही ए आया इसका पोजीशन लेफ्ट से कितना हो गया, पंद्रहवां हो गया। तो इंटरचेंज की कंडीशन, तो इतने सवाल तुम लोगों ने लगा रखे हैं कि कोई दिक्कत नहीं आएगी। How many boys are there in row, जैसे ही आपको यहाँ की पोजीशन मिल गई लेफ्ट और राइट की, तो आप क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। पंद्रह प्लस नौ माइनस वन, डन। सभी के आंसर आ रहे हैं। कहोगे भैया ऐसे ऐसे सवाल तो आपने क्लास में भी करा रखे हैं, आज के रिवीजन क्लास में भी करा रखे हैं, तो कोई प्रॉब्लम तो हमें नहीं होने वाली है। ठीक है, चलो बस ऐसे ही पढ़ाई करते रहिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, दिल्ली 2019 का।
बस ऐसे ही ऐसे इजी इजी सवाल आते हैं, इतने टफ आते ही नहीं है NTSE में, तुम लोग डरते फालतू में हो। तुम लोगों को तो मैं टफेस्ट टफेस्ट से टफेस्ट सवाल करा चुका हूँ। क्लास में जाके देखना, क्लास में इतने अच्छे अच्छे प्रॉब्लम्स करवाए हैं, वहाँ पे मैं सिखा रहा था ना, यहाँ पे मैं आपके NTSE के एग्जाम की कोर तैयारी करा रहा हूँ, तो यहाँ पे आपको डरना नहीं है। चलो लगा रहे हो, आंसर आ रहा होगा, सेम कॉन्सेप्ट है। In a row of boys A is twenty from the left, A जो है वो ट्वेंटी फ्रॉम द लेफ्ट है, बी जो है सिक्सटीन फ्रॉम द राइट है, इधर से है, ये इधर से है। इंटरचेंज देयर पोजीशन, इंटरचेंज पर बहुत सवाल आते हैं हर स्टेट में। A become thirty from the left, A जो है लेफ्ट से थर्टी हो गया, तो भैया तीस सोलह, अब तो कहोगे भैया मुजवानी क्वेश्चन लगा पा रहे हैं हम लोग, तीस सोलह कितना होता है छियालीस, छियालीस में से एक घटा दिया पैंतालीस, तो भाई अब तो टिप्स पे क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो रहे होंगे, टिप्स पे। हम्म चलो बढ़िया, इसी इसी के लिए तैयार कर रहा हूँ मैं। अगला सवाल, बढ़िया सवाल, मजा आ जाएगा भाई, एक बार सारे के सारे बच्चे अटेम्प्ट करेंगे। पढ़िए पहले क्वेश्चन को, पहले पढ़ना ही होगा। चलिए next question, how many numbers from one to hundred are there each of which is not exactly divisible by four but also had digit four as a digit. मतलब एक से लेकर सौ तक इत-, ऐसे कैसे नंबर, कितने नंबर हैं जो सिर्फ चार से डिविजिबल ही नहीं होने चाहिए, उसके डिजिट में भी चार होना चाहिए, मतलब उस नंबर में फोर एज ए डिजिट भी होना चाहिए। ऐसे कितने नंबर हैं जल्दी से बता दीजिए, काउंट करना है बस, किया जाए। चलो भैया चार चौदह, अरे चौदह तो फोर से डिविजिबल ही नहीं होगा, चौबीस, आगे बढ़े, अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस, चालीस, चौवालीस, अड़तालीस, बावन, हाँ, छप्पन नहीं, साठ नहीं, चौंसठ, अड़सठ, बहत्तर, छिहत्तर, अस्सी, चौरासी, अरे बढ़िया लड़को, अट्ठासी, बानवे, छियानवे, सौ, हाँ आंसर मिल गया, यही था क्वेश्चन, चार तीन सात, मजा आ गया। अब यहाँ पे कुछ बच्चे पूरा काउंट कर लेते हैं, चार, आठ, बारह, सोलह, बीस, चौबीस, अट्ठाईस, या फिर वो एपी लगा कर तुरंत काउंट कर लेते हैं, फिर ये बीस इक्कीस जाके आंसर क्लिक करके आ जाते हैं। तो ये इस तरह की गलतियाँ आपको नहीं करनी है। क्वेश्चन को हमेशा ध्यान से पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे भाई? ध्यान से पढ़ेंगे, आंख खोल के पढ़ेंगे। क्लियर है?
चलिए प्यारे बच्चों, बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोग, मुझे बिल्कुल पता है, बस इसी तरह से मेहनत करते रहिए। और आखिरी आखिरी सवाल आपको होमवर्क मिल रहा है, इस सवाल को जल्दी से कमेंट कर दीजिए। देखता हूँ सबसे पहले कमेंट किसका आता है, और सभी के सभी बच्चों के कमेंट आने चाहिए जितने बच्चे देख रहे हैं। और इन लास्ट में अब आपसे कह रहा हूँ कि अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो लाइक अवश्य करें, ठीक है। इसका आप आंसर होमवर्क में देंगे। इस क्लास की पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी? Rankers NTSE नाम से टेलीग्राम है हमारा, जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मिलेगी। और Test Series जिसको लेना है जल्दी ले लीजिए, क्योंकि वीकली टेस्ट सेकंड आपका आने वाला है। कब है? सैटरडे को। मंथली टेस्ट जो हर पंद्रह दिन में होने वाला है वो कब है? संडे को। तो मैं भरपूर आपके लिए प्रयास कर रहा हूँ कि आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड करूँ। तो भैया आपका भी काम है मेहनत करना और जो चीज़ें मैं दे रहा हूँ उसको लेना। इसके अलावा कल क्या पढ़ेंगे हम? कॉम्प्लेक्स सीक्वेंसेस, ठीक है, कॉम्प्लेक्स सीक्वेंसेस और सीक्वेंस पर क्वेश्चन जो होते हैं वो क्वेश्चन पढ़ेंगे हम, वो सेशन पढ़ेंगे, बहुत ही मजा आएगा। इससे क्वेश्चन तीन चार क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है वो सेशन। तो मेक श्योर सभी के सभी बच्चे ज्वाइन करेंगे और बस ऐसे ही प्यार देते रहिए, मेहनत करते रहिए। मेहनत ही सफलता का एक अकेला मात्र तरीका है, जरिया है, ठीक है। चलिए तो यहीं पे मैं आप सभी लोगों को छोड़ता हूँ। आप सभी लोग तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए, पढ़ाई करते रहिए, एंजॉय करिए, स्ट्रेस मत लीजिए, रिलैक्स होकर पढ़ाई करिए। कोई दिक्कत आती है कमेंट बॉक्स में कमेंट किया करिए। Bye bye, take care, love you all and जय हिंद।